हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चलेगी। बच्चों, class-12th chemistry Ncert में Chapter-7 चल रहा है, जिसमें हम एल्कोहल की रासायनिक अभिक्रियाएं देख रहे थे। इसके पहले हमने जो वीडियो लेक्चर प्रोवाइड किया वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आज आप लोग बढ़िया से सीखोगे विक्टर मेयर परीक्षण। एल्कोहल का विक्टर मेयर परीक्षण कैसे होता है, सीधा क्वेश्चन आता है, विक्टर मेयर परीक्षण को समझाइए। और यहाँ पर बच्चों प्राथमिक एल्कोहल, द्वितीयक एल्कोहल और तृतीयक एल्कोहल, मतलब तीनों प्रकार के एल्कोहल का परीक्षण करेंगे। और हाँ भाई, इसे तैयार करना ही है, किसी भी कदर से आप इसे छोड़ नहीं सकते। ये भी आप नहीं कर सकते, टाल सकते नहीं, आज नहीं कल हम तैयार कर लेंगे, ये बिल्कुल नहीं। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। विक्टर मेयर परीक्षण में सर्वप्रथम तो ये जानना जरूरी है, इसमें हम तीनों प्रकार के एल्कोहल का परीक्षण करेंगे, चाहे वो प्राथमिक हो, चाहे द्वितीयक हो या तृतीयक हो। सबसे पहले एल्कोहल कैसे कहलाता बच्चों? एल्किल ग्रुप के साथ ओ या जुड़ा रहता है एल्कोहल है, ठीक है। अल्फा कार्बन के साथ दो एल्किल ग्रुप है, द्वितीयक एल्कोहल। अल्फा कार्बन के साथ यदि तीन एल्किल ग्रुप तो तृतीयक एल्कोहल कहलाता है। विक्टर मेयर परीक्षण में आपको एक चीज याद रखना पड़ेगा कि इनमें क्रम क्या है भाई। चार स्टेप में अभिक्रिया कंप्लीट होता है, ठीक है, मतलब मुख्य रूप से चार स्टेप होता है। पहला जो स्टेप होता है हाइड्रोजन आयोडाइड HI से क्रिया कराते हैं, फिर सिल्वर नाइट्राइट मतलब यहां पर AgNO2 से क्रिया कराते हैं, फिर नाइट्रस अम्ल से क्रिया कराते हैं, फिर NaOH। यानी चार स्टेप में रासायनिक अभिक्रिया कंप्लीट होता है। तो चार पदों को आपको तैयार करना ही पड़ेगा। तो क्रम से पहले आप लोग, जैसे कोई भी रासायनिक अभिक्रिया क्यों भूलता है, क्योंकि आपको स्टेप पता नहीं होता बच्चों कि किस स्टेप में रासायनिक अभिक्रिया कराएंगे। वैसे ये जो आपको रासायनिक अभिक्रिया दिख रहा होगा, जब आप रासायनिक अभिक्रिया को देखते हैं तो बड़ा कठिन लगता है, लेकिन जब उसी रासायनिक अभिक्रिया को आप संपन्न कराते हैं तो बहुत सरल लगता है। हम आपको पूरा कंप्लीट कराएंगे। फिलहाल सबसे पहला हमारा आ, मतलब टास्क रहेगा HI से, हाइड्रोजन आयोडाइड से। फिर बच्चों AG, सॉरी, AgNO2 से, AgNO2 मतलब सिल्वर नाइट्राइट, ओके। फिर नाइट HNO2 है मतलब नाइट्रस अम्ल, इसके बाद आपका NaOH। तो चार पद में यानी चार बार रासायनिक अभिक्रिया होगी। पहला स्टेप HI के साथ, फिर AgNO2 के साथ, फिर HNO2 के साथ, फिर NaOH के साथ। ये प्राथमिक एल्कोहल के साथ भी करेंगे, द्वितीयक एल्कोहल के साथ भी, तृतीयक एल्कोहल के साथ करते हैं, ठीक है। ये आपको क्लियर हो जाए तो फिर रासायनिक अभिक्रिया कराते हैं। हम सबसे पहले पहचान करेंगे प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक एल्कोहल कैसे कहलाता है बच्चों। तो प्राथमिक एल्कोहल का पहचान है R है CH2OH, ठीक है। अभी आपका अल्फा कार्बन कहलाता है। इसी अल्फा कार्बन के साथ दो एल्किल ग्रुप जुड़ जाए तो फिर आपका ये द्वितीयक एल्कोहल कहलाता है। इसी अल्फा, अल्फा कार्बन के साथ यदि तीन एल्किल ग्रुप जुड़ जाए तो फिर आपका बच्चों ये तृतीयक एल्कोहल कहलाता है। मतलब प्राथमिक एल्कोहल, द्वितीयक एल्कोहल और तृतीयक एल्कोहल।
तो सबसे पहले हिंदी में क्या लिखना है देखिए जरा। इस विधि में एल्कोहल का उपचार अभिक्रियाओं के एक अनुक्रम में किया जाता है, अंत में रंग का प्रेक्षण किया जाता है। मतलब हम अध्ययन करते हैं रंग को देखकर, ठीक है। प्रत्येक एल्कोहल का क्रम एच आई से, फिर AgNO2 से, फिर नाइट्रस अम्ल से क्रिया कराई जाती है, फिर NaOH के प्रभाव का परीक्षण किया जाता है। मतलब तीन से रासायनिक अभिक्रिया करेगा, फिर NaOH डालेंगे तो रंग दिखाई देगा। जैसे प्राथमिक एल्कोहल लाल रंग देता है, द्वितीयक एल्कोहल नीला रंग और तृतीयक एल्कोहल कोई रंग नहीं देता है। जैसे यहां पर देखो, प्राथमिक एल्कोहल रक्त जैसा लाल रंग देता है, द्वितीयक एल्कोहल नीला जैसे रंग देता है और तृतीयक एल्कोहल कोई रंग नहीं देता है। तो विक्टर मेयर परीक्षण में मुख्य रूप से पहले हाइड्रोजन आयोडाइड, मैं बार बार क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसे आपको याद करना ही पड़ेगा। पहले हाइड्रोजन आयोडाइड, फिर आपको बच्चों AgNO2 मतलब सिल्वर नाइट्राइड, फिर आपको नाइट्रस अम्ल HNO2 से क्रिया कराना है, बाद में NaOH डालना है और परीक्षण करना है। तो चलिए शुरू करते हैं, मजा आएगा कब, जब आप अच्छे तरीके से सीखोगे। तो आप लोग प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक ये खंड बना लीजिए ताकि समझना थोड़ा सा आसान लगे। हम जब प्राथमिक एल्कोहल की बात करते हैं बच्चों, तो आर यहाँ पे है CH2OH, ये आपका प्राथमिक एल्कोहल है। मैं थोड़ा सा प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक डाल दिया हूं, मतलब प्राथमिक एल्कोहल, द्वितीयक और तृतीयक एल्कोहल है। फिर जब दो एल्किल ग्रुप हो जाते हैं बच्चों, तो ये हमारा द्वितीयक एल्कोहल कहलाता है। फिर जब तीन एल्किल ग्रुप हो जाते हैं बच्चों, तो ये हमारा तृतीयक एल्कोहल कहलाता है। सबसे पहले रासायनिक अभिक्रिया जो कराएंगे वो एच आई के साथ। देखिएगा, इस कार्बन के रूप में हम यहां पर लिखते हैं एच आई के साथ क्रिया कराते हैं बच्चों। किसके साथ? एच आई के साथ। सबकी क्रिया किसके साथ? एच आई के साथ, ठीक है। यहां भी आपका एच आई के साथ। पहले स्टेप में क्या होता बच्चों, ये OH हटता है। ये जो OH है ना, देखिएगा, ये जो OH है, इस H को उठा करके क्या बना सकता है, माइनस का H2O। ये OH है ना बच्चों, इस H को उठा करके क्या बना सकता है, माइनस का H2O। ये OH है ना बच्चों, इस H को उठा करके क्या बना सकता है, माइनस H2O। मतलब जो मिलने वाला यहां पर उत्पाद है, तो R था, CH2 था और OH हट गया तो I जुड़ गया। बढ़िया है। यहां पे देखो R R है, कार्बन है, CH है, यहां पे आपका I जुड़ गया, मतलब OH हटा और I जुड़ गया। इसमें बच्चों आपका तीन एल्किल ग्रुप है, यहां पे आपके कार्बन के साथ I जुड़ गया। पहला स्टेप बड़ा नॉर्मल है यार, बड़ा नॉर्मल अभिक्रिया है। ये अभिक्रिया सबको कठिन लगता है, लेकिन मुझे जब मैं पढ़ता था तब पर भी मुझे सरल लगा था और आज भी सरल लगता है। अब देखिएगा, बढ़िया है, मैं कहूंगा AgNO2 से क्रिया कराना है। किसके साथ बच्चों?
NO2 के साथ, फिर किसके साथ इसका भी भैया AgNO2 के साथ। इस बार ये AgI, AgI, AgI मतलब माइनस का AgI बाहर हो गया, यहां भी माइनस का AgI, यहां भी माइनस का AgI। कितना सिंपल है बच्चों। तो क्या बनेगा देखिए जरा, यहां पर क्या बन सकता है आपका R है तो रहने दीजिए, CH2, इस बार I हटकर तो यहां पर NO2 जुड़ गया। दो एल्किल ग्रुप है बच्चों, ठीक है सर, कार्बन है, H है और आपका NO2 जुड़ गया। इस पर भी वही प्रोसेस है, तीन एल्किल ग्रुप है बच्चों तो तीन एल्किल ग्रुप कर दिया हमने, और यहां पर कार्बन है, इसके साथ NO2 जुड़ गया, ठीक है, NO2 जुड़ गया। ओके, यहां तक क्लियर है, NO2 जुड़ा है। अगले स्टेप में क्या कराना है हमें, अगले स्टेप में HONO की क्रिया करानी है। किसकी क्रिया करानी बच्चों, HONO, nitrous अम्ल। इसमें भी हमको क्रिया कराना है HONO, ठीक है। इस बार देखिएगा क्या बनेगा, बहुत ही सिंपल है, समझिएगा थोड़ा सा तब क्लियर हो पाएगा। हमारे पास R है बच्चों रहने दीजिए, CH2 हमारे पास रहने दीजिए, NO2 जुड़ा है, ठीक। अब ये भाई साहब जब यहां पर ये जुड़ेगा तो कुछ ना कुछ तो हटाना पड़ेगा, तो यहां से जो H2O गायब हो जाता है, यहां से H2 गायब होगा, और जब H2 गायब होगा तो यहां पर कार्बन के साथ N जाकर जुड़ सकता है कि नहीं बताओ, और द्विबंध बनाएगा। अभी मैं H2 को गायब करूंगा, बिल्कुल चिंता ना करें, और H2 जो है ऑक्सीजन को उठा ले जाएगा, फिर भी OH बचेगा। तो अब यहां पर देखिए मैंने H2 को गायब किया, क्योंकि यहां से जो H2 है ना वो ऑक्सीजन को उठा करके बाहर कर दिया, और ये आपका एक उत्पाद मिल गया। इसे बोलते हैं नाइट्रोलिक अम्ल। क्या बोलते हैं बच्चों, नाइट्रोलिक अम्ल। अब यहां पर भी थोड़ा सा देखिएगा, ये आपका एक एल्किल ग्रुप, दूसरा एल्किल ग्रुप, कार्बन है, इसके साथ NO2 तो जुड़ा है। अब भैया इस बार H जो है अकेला H2O तो नहीं बना सकता, तो OH को उठा ले जाएगा, तो बचेगा आपको NO। और जो हमारा ये है ना तृतीयक, ये कोई अब क्रिया ही नहीं देता है, इसमें कोई क्रिया नहीं होती, कोई क्रिया नहीं होती। ठीक है बच्चों, देखो कितना सिंपल है। अगले स्टेप में हमको क्या करना है, NaOH डालना है। इसमें भी क्या करना बच्चों, NaOH, ठीक है, इसमें भी क्या करना बच्चों, NaOH। तो ये कैसा देता है, ये आपका देता है लाल रंग, ये आपका क्या देता है बच्चों? नीला रंग। और ये कोई परीक्षण नहीं, रंगहीन, कोई रंग नहीं, खत्म कहानी। अब समझते हैं अभिक्रियाओं को क्रम से, देखिएगा। पूरा विधिवत मैंने यहां पे समझाया है, आप निश्चिंत होकर के देखिए। देखिए बच्चों, पहले एच आई से क्रिया करते हैं तो OH जो है वो H को उठाया, H2O बाहर निकाल दिया, बचा क्या? RCH2I। जब AgNO2 से क्रिया कराया तो AgI बाहर हो गया, NO2 जुड़ गया। फिर जब बच्चों यहां से H2 उठा और ऑक्सीजन को लेकर के H2O बना लिया तो बचा आपका RCNO2 और आपका O, H और N यहां पे जुड़ गया। ठीक है, ऐसे द्वितीयक एल्कोहल में जब हम HI से क्रिया कराए बच्चों तो हमारा यहां से OH हटा, ठीक है, और I आकर के जुड़ गया। अगले स्टेप में AgNO2 की क्रिया करा दी तो हमने कहा Ag जो है I को लेकर के AgI बाहर, NO2 जुड़ गया। फिर अगले स्टेप में यहां से जो कार्बन है इसके साथ जो हाइड्रोजन है वो OH को ले गया, बचा NO, तो H हटा, NO आकर जुड़ गया, तो स्यूडो नाइट्राइल बनाया। तृतीयक एल्कोहल में क्या होता बच्चों कि पहले OH HI से क्रिया तो HOH H2O बना लिया, I जुड़ गया। फिर AgNO2 तो AgI बाहर निकला, NO2 जुड़ गया। मतलब तीन स्टेप में तो सभी में सेम अपक्रियाएं होती है। अगले स्टेप में जो नाइट्रस अम्ल से क्रिया ही नहीं करता, नाइट्रस अम्ल से क्रिया ही नहीं करता, तो जब क्रिया ही नहीं करेगा तो NaOH कोई परीक्षण नहीं देता। तो इस प्रकार से आप स्टेप बाय स्टेप समझेंगे तो विक्टर मेयर परीक्षण समझ जाएंगे। यदि स्टेप में कहीं भूल होगी तो फिर आपसे विक्टर मेयर परीक्षण नहीं बनेगा। फिर से आप समझिए, जब हम HI से क्रिया कराते हैं तो OH H के साथ जुड़कर H2O, OH H के साथ H2O बाहर करता है, OH H2O बना बाहर करता है और I जुड़ जाता है। मतलब पहले पद में OH हटा, I जुड़ा। अगले पद में AgI बाहर हुआ, NO2 जुड़ा, AgI बाहर हुआ, NO2 जुड़ा, AgI बाहर हुआ, NO2 जुड़ा। तीनों एक साथ लेकर चलो तभी क्लियर हो पाएगा, याद हो पाएगा। फिर अगले स्टेप में यहां पर देखो H2O निकलता है तो यहां पर आपका NOH बचा तो NaO, NOH जुड़ गया, लेकिन कार्बन की वैलेंसी तो चार होती है इसलिए द्विबंध बना लिया। यहां पर आपका OH और H मिलकर के H2O बाहर निकला तो NO बचा, डायरेक्ट जुड़ गया, इस पे कोई क्रिया ही नहीं होती। जब कोई क्रिया ही नहीं होती तो इसको समझने की जरूरत ही नहीं है। जब NaOH डालते हैं तो प्राथमिक एल्कोहल का लाल रंग मिलता है, द्वितीयक का नीला रंग और तृतीयक का कोई रंग नहीं। भैया 10 मिनट में विक्टर मेयर परीक्षण समझ गए, अब क्या चाहिए यार। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। इसका नोट्स लेना तो contact number nine six eight five two nine nine one four nine पे आप कंटेक्ट कर लें, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर। ओके बच्चों, और हमारे ऐप का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, हमारे ऐप को भी आप डाउनलोड कर लें। यदि बच्चे आप लोग नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें। ऐसे वीडियो पाने के लिए बच्चों आप लोग निरंतर जुड़े रहें, दोस्तों के साथ शेयर करते रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।